नमस्कार मित्रों, जय माता दी। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में और उनसे भी ज्यादा आज के इस ज्ञानवर्धक, खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम में।
वृश्चिक राशि वालों।
एकदम शांति मन से वीडियो देखना। जी हां, कोई कुछ भी कहे बेटा, तुम एकदम शांत रहना, क्योंकि यह समय शांत रहने का ही समय है। जी हां, आपकी जानकारी के लिए बता रही कि बहुत बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रही है। जो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेगा वह तो मालामाल ही हो जाएगा। जी हां, क्योंकि अब आपकी टूटी फूटी किस्मत चमकने वाली है और आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदलने वाला है। जी हां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस वीडियो में हम आपको आपका दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलने के लिए उपाय बताए हैं। जिस दिन आप यह वीडियो पूरी देख लेंगे उसी दिन से संसार के सारे सुख आपको मिल जाएंगे। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। बस आज की इस वीडियो को पूरा का पूरा अंत तक देखना पड़ेगा, क्योंकि मेरे प्यारे मित्रों, आज से पहले ना ही किसी ने ऐसी वीडियो बनाई होगी और ना ही कभी आगे बनेगा, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको अगले 24 घंटे का वह सब सुख बताने वाला हूं जो सुख अगले इन 24 घंटे के समय अवधि में मिलने वाला है। दोस्तों, कोई महामूर्ख ही होगा जो आज की इस वीडियो को जानबूझकर नजरअंदाज करेगा, क्योंकि यह वीडियो कोई साधारण वीडियो नहीं है। जी हां, क्योंकि अब आपकी हर दुख हर दर्द दूर होंगे, चाहे कितना भी दुख दर्द हो, कितना भी बड़ा कर्ज हो, उन सभी दुखों से और उन सभी कर्जन से अब आपको मुक्ति मिलने वाला है। जी हां, बता दें कि बाबा काशी विश्वनाथ जी के आशीर्वाद से, असीम कृपा से अब आपकी जिंदगी करवट लेने वाली है। जी हां, और जो आपके नसीब में है, जो आपके भाग्य में है, वह आपके पास भाग कर आने वाला है। जी हां, संपूर्ण वीडियो ग्रह गोचर के आधार पर बनाया है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे हम और हमारा पूरा टीम बहुत रिसर्च करने के बाद, बहुत जांच पड़ताल करने के बाद यह वीडियो तैयार हुआ है, जो कि 110% सटीक भविष्यवाणी करेंगे और आपकी जिंदगी का महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। इसलिए सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में 3 बार जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी लिखना मत भूलिएगा। माता रानी आपके जीवन संवार कर रख देंगे, तो आप जरूर लिखिएगा। दोस्तों, माता रानी के आशीर्वाद से आपके जीवन में बहुत बड़े-बड़े बदलाव होने वाले हैं। चाहे समस्या कैसी भी हो, आपकी स्वास्थ्य से जुड़ी समस्या हो, धन से जुड़ी समस्या हो, परिवार से जुड़ी समस्या हो, या फिर कोई अन्य प्रकार की समस्या हो, अब सभी समस्याओं का अंत होने वाला है और आपका जीवन एक नया जीवन बनने वाला है। देखिए दोस्तों, मानता हूं कि भगवान के इशारों पर चलना उतना आसान नहीं होता है, लेकिन जो इंसान किसी भी तरह करके भगवान के इशारों पर चल जाता है उनका तो भाग्य ही चमक जाता है, क्योंकि भगवान साफ साफ शब्दों में रहते हैं कि अरे मूर्ख, तू करता वही है जो तू चाहता है, मगर होता वही है जो मैं चाहता हूं, तो वह कर जो मैं चाहता हूं, फिर देखा होगा वही जो तू चाहता है। बेटा, तुम्हारी परेशानी कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, भगवान उन परेशानियों को एक चुटकियों में खत्म कर देंगे और एक झटके में उन सभी समस्याओं का समाधान कर देंगे। तो यह है भगवान की लीला और भगवान की कृपा, और वही भगवान की कृपा अब आपके ऊपर पड़ने जा रही है। दोस्तों, अगर आपको अपने पुराने कर्जों से मुक्ति पाना है, पुरानी समस्याओं से छुटकारा पाना है और अपनी टूटी फूटी किस्मत को चमकाना है, तो आज की इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना पड़ेगा। जी हां, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको वह सारी बातें बताऊंगा कि भगवान क्यों आपकी नहीं सुनते हैं, और जब भगवान नहीं सुनते हैं तो आखिर आप क्या करें जिससे सभी समस्याओं का भी अंत हो जाए और टूटी फूटी किस्मत भी चमकने लगी और भगवान भी आपकी सुनने लगेंगे। तो यह सारी बातें आज के इस वीडियो में विस्तार पूर्वक हम आप सभी को बताने वाले हैं, तो कृपया करके वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, जब आप वीडियो को अंत तक देख लेंगे तब आपके जीवन में एक बहुत बड़ा बदलाव आएगा और आपको सोचने समझने की भी शक्ति मिलेगी, सद्बुद्धि ज्ञान मिलेगा और यह सब आपको भगवान देने वाले हैं। जी हां, इसलिए हम बार बार कहते हैं कि वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि वीडियो को अंत तक देखने के बाद आप एक बहुत ही भाग्यशाली इंसान बन जाओगे और आपको अपने जीवन का हर सुख मिलने लगेगा और इन सभी बातों की फुल गारंटी है। तो आइए मेरे साथ शुरू से लेकर आखिरी तक बने रहना। देखिए दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें और यह समझने की बातें हैं कि एक दिन और रात मिलाकर 24 घंटे होते हैं और 24 घंटे में एक समय ऐसा भी आता है जब ब्रह्मांड के सारे दरवाजे खुल जाते हैं और व्यक्ति चाहे तो उस समय में कुछ खास उपाय कर ले तो इंसान की सारी इच्छाएं पूरी हो सकती है। ब्रह्मांड के सभी देवताएं उनके ऊपर मेहरबान हो जाते हैं और उनकी समस्त इच्छा पूरी करने में लग जाते हैं। तो आप तैयार हो जाइए, क्योंकि ब्रह्मांड की सभी दरवाजे खुलने वाले हैं और सभी देवी देवता एकत्र होने वाले हैं। उसे समय अवधि में आपकी जो भी परेशानी है, सभी परेशानियों का अंत हो जाएगा और आपके जीवन में सुख समृद्धि आने लगेगी। जी हां, कई लोगों ने इस खास उपाय को किया है और अपने जीवन को बदला है। जिन जिन लोगों ने यह उपाय किया है उन सभी लोगों का भाग्य बदला है, जिंदगी बदली है, क्योंकि जो समस्या आपकी है से यही समस्या और भी कई लोगों के पास है। और जिन जिन लोगों को हमने इस समस्याओं का समाधान बताया है उन सभी लोगों ने उसका उपाय किया है और अपने जीवन को एक सफल जीवन बनाया है।
जिन जिन लोगों का जीवन बदला है वह लोग खुद मेरे पास चलकर आए हैं और उन्होंने कहा है कि गुरु जी, आपके द्वारा बताए गए बातों पर चलने से हमें बहुत लाभ हुआ। आप जो जो उपाय बताए थे, जिस प्रकार से बोले थे, इस प्रकार से हुआ। इसलिए एक बार मेरी भी बातों को मानकर देखिए, आपको जरूर लाभ होगा। जी हां दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं उन उपायों के बारे में और अपने जीवन को बदलना चाहते हैं तो एक बार हमारी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। इससे आपका फूटा नसीब चमक जाएगा, आपकी सोई किस्मत जाग जाएगी। जी हां दोस्तों, वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहना होगा, तभी आपको सभी बातें समझ आएगी। लेकिन अगर आप वीडियो को अंत तक नहीं देखेंगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। आप केवल बातों को सुनेंगे और सुनकर इग्नोर कर देंगे। जैसे कि होता है ना, एक कान से सुनता है तो दूसरे कान से निकल जाता है, ठीक वैसे ही होगा। तो उपाय क्या है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, उपाय है सबसे पहले सुबह उठने के बाद अपने दोनों हथेलियां को 5 बार रगड़े और एक साथ दोनों हथेलियां का तलवे देखें और सर्वप्रथम धरती माता को प्रणाम करें और उसके बाद भगवान सूर्य देवता का स्मरण करें और फिर 5 रविवार भगवान सूर्य देव जी को सुबह के समय में उगते सूर्य को जल अर्घ दें। ध्यान रखिएगा, भगवान सूर्य देव जी को तांबे के लोटे से ही जल अर्घ दें और भगवान सूर्य देव जी को जल अर्घ देते समय ध्यान रखिएगा कि खाली जल ना हो। जल में लाल फूल डालने या फिर लाल फूल नहीं है तो कच्चा चावल भी 2-4 दाने डाल दें, क्योंकि भगवान सूर्य देव जी को खाली जल कभी नहीं अर्घ देना चाहिए। दोस्तों, ऐसा आप लगातार 5 से 7 रविवार करिए, फिर उसके बाद देखिएगा धीरे धीरे करके आपका जीवन बदलने लगेगा और साथ ही साथ आपके जीवन में जो परेशानियां हैं वह परेशानियां भी दूर होने लगेगा। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे में आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। यह बदलाव आपकी पूरी जिंदगी को बदल कर न रख दे। तब कहना दोस्तों, मिला है मौका मार दो चौका। अगले 24 घंटे में ऐसी खुशखबरी मिलेगी जिसे सुनने के बाद पूरे गली मोहल्ले में मिठाई बांटना शुरू कर दोगे। जी हां, क्योंकि दोस्तों अगले 24 घंटे में ऐसा बवाल आपकी जिंदगी में मचेगा जिन्हें जानकर सब कोई आश्चर्य में पड़ जाएंगे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें, ग्रह गोचर का कुछ ऐसा बदलाव आप सभी के जीवन काल पर पड़ने वाला है जो कि आपको भी अपनी आंखों पर यकीन नहीं होगा कि आपकी किस्मत आपको इतना कुछ दे सकता है। जी हां, इतनी बड़ी खुशखबरी पाने के बाद आप भी भगवान को धन्यवाद कहेंगे और अंदर ही अंदर आप एहसास करेंगे कि किस्मत तो हमारी भी अच्छी थी, बेवजह हम अपनी किस्मत को दोष देते हैं। जी हां दोस्तों, भगवान ने सबको हीरा बनाया है, लेकिन चमकता वही है जो घिसता है, क्योंकि दोस्तों ईश्वर ने सबको यूनिक बनाया है। सबके अंदर एक अलग प्रकार के टैलेंट है, लेकिन कुछ लोग इसका सदुपयोग कर लेते हैं तो कुछ लोग भावनाओं में खो जाते हैं। अगर आपको सोने की तरह चमकना है तो आपको आग की तरह जलना होगा। जी हां, क्योंकि दोस्तों, एक कहावत है, जिंदगी जीना आसान नहीं होता, बिना संघर्ष के कोई महान नहीं होता। जब तक न पड़े हथौड़े की चोट, तब तक पत्थर भी भगवान नहीं होता। आपकी संघर्ष, आपकी मेहनत अब रंग लाने वाली है। जी हां, अगले 24 घंटे में आप सभी के जीवन काल में ऐसा परिवर्तन होगा, ऐसा बदलाव होगा, जिससे कि आस पड़ोस में सब लोग आपकी तारीफ करेंगे। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपकी पूरी कुंडली विश्लेषण करने के बाद हमने बनाया है दोस्तों। राशिफल को निकालते समय ग्रह नक्षत्र के साथ साथ पंचांग की गणना का विश्लेषण किया जाता है और उसी पर आधारित आपका राशिफल तैयार किया जाता है। इसीलिए दोस्तों, हम आपसे बस इतना ही अनुरोध करती हैं, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। दोस्तों, बहुत ही मेहनत से वीडियो को हम तैयार करते हैं, उसके लिए एक लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ जरूर लिखें। इससे दोस्तों ईश्वर का आशीर्वाद आपको आपके पूरे परिवार पर सदैव बनी रहेगी। तो आइए दोस्तों, जानते हैं आने वाले अगले 24 घंटे में ऐसी कौन सी खुशखबरी मिलेगी जिससे आपको मिठाई बांटनी पड़ेगी। दोस्तों, जैसा कि आपने सुना है कि भगवान शनिदेव जी के तोते ने लाया पांच बड़े शुभ समाचार। आने वाले अगले 24 घंटे में आपको एक से नहीं बल्कि कई स्रोतों से धन लाभ होगी। और आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी यह है कि अगले 24 घंटे में आपके घर में कोई नन्हे मेहमान का किलकारी संबंधित शुभ समाचार गूंजेगा, जिससे आप खुश होकर मिठाई बांटने लग जाओगी। जी हां, देखिए दोस्तों, अगर आप जमीन प्रॉपर्टी खरीद बिक्री का कार्य करती हैं तो उसमें भी आपको लाभ हो सकता है। बिजनेस व्यापार करने वाले लोगों के लिए समय तो अच्छा है ही, उन्हें तो लाभ होगा ही होगा, लेकिन जो लोग रोजी रोजगार की तलाश में हैं उन लोगों को अच्छी रोजगार मिल सकती है। जी हां, आने वाली अगले 24 घंटे प्रयासरत रहे, आपके प्रयास बेकार नहीं जाएगी। जी हां, क्योंकि दोस्तों भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं, प्रयास करने वालों की कभी हार नहीं होती है, उनकी जीत होती है या तो सीख होती है, और दोनों ही आपके जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, भगवान कहती हैं, इंसान मकान बदलता है, वस्त्र बदलता है, संबंध बदलता है, फिर भी वह दुखी ही रहता है, क्योंकि वह अपना स्वभाव नहीं बदलता है। और जब तक आप अपना स्वभाव नहीं बदलेंगे तब तक आप अपने जीवन में दुखी नहीं रहेंगे। क्योंकि दोस्तों, दुनिया में सबसे मुश्किल काम है खुद को खुश रखना। इसलिए अगर खुशी का मौका मिले तो उसे जाने मत देना। जो प्यार देता है, जो इज्जत देता है, उसे खुशी से एक्सेप्ट करो, स्वीकार करो, और जो नहीं देता है उसकी परवाह मत करो। क्योंकि दोस्तों, भगवान ने आपको किसी और के लिए नहीं बनाया। जो इंसान अकेला चलना सीख लेता है उन्हें किसी की जरूरत नहीं होती है।
आने वाले अगले 24 घंटे में समय का महत्व आपको पता चलेगा कि कौन से समय में कौन से कार्य करूं जो हमारे लिए बेटर हो, क्योंकि दोस्तों समय को आप महत्व नहीं दे रहे हैं, इसीलिए समय आपसे अपना बदला लेगा, इसलिए अभी भी वक्त है। आज का दिन आपके लिए बजट बनाकर चलने के लिए रहेगा। आपको यदि काम में कुछ अवरोध आ रहे थे तो वह भी दूर होंगे। आप एक बजट बनाकर चलेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। घूमने फिरने के दौरान आपको कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सकती है। यदि आपके परिवार में वरिष्ठ सदस्य आपको कोई सलाह दें तो आप उस पर अमल अवश्य करें। आपकी किसी पुराने मित्र से लंबे समय बाद मुलाकात होगी। आप अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाएंगे और आप अपने डेली रूटीन को बनाए रखें, नहीं तो समस्या हो सकती है। स्वास्थ्य में यदि कुछ समस्या चल रही है तो उसे नजरअंदाज ना करें। आज का दिन आपके लिए जल्दबाजी में किसी काम को करने से बचने के लिए रहेगा। आप अपने परिवार में वरिष्ठ सदस्यों से किसी बात को लेकर जिद ना करें, नहीं तो उन्हें आपकी बात बुरी लग सकती है। किसी कानूनी मामले में आप सावधानी ना बरतें। लेन देन से संबंधित यदि कोई समस्या आपको घेरे हुए हैं तो वह भी दूर होगी। आपको कुछ अप्रत्याशित लोगों से दूरी बनाकर रखना बेहतर रहेगा। आज योजनाबद्ध तरीके से काम आगे बढ़ाएं। आज का दिन आपके लिए दाम्पत्य जीवन में मधुरता लेकर आने वाला है। आपकी कुछ नए लोगों से मुलाकात होगी और किसी संपत्ति से संबंधित मामले में आपको जीत मिल सकती है। आपको शीघ्रता में कोई निर्णय नहीं लेना है। प्रियजनों से आपकी करीबियां बढ़ेगी। व्यवसाय कर रहे लोग किसी पर आंख मूंद कर भरोसा करेंगे तो वह आपके उस भरोसे को तोड़ सकता है। आपके आकर्षण को देखकर आपके मित्रों की संख्या में भी इजाफा होगा। आज का दिन आर्थिक मामलों में कमजोर रहेगा, लेकिन नौकरी पेशा लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है। जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, लेकिन घबराएं नहीं। आपको अपने कुछ गुप्त शत्रुओं से सावधानी बरतनी होगी, नहीं तो वह आपके बनते कामों में रोड़ा अटकाने की पूरी कोशिश करेंगे। आपको अपनी मेहनत का पूरा फल मिलेगा। यदि आपने आज कोई आवश्यक बात किसी बाहरी व्यक्ति से साझा की तो वे उसे लीक कर सकता है। व्यवसाय में आप कुछ नए उपकरणों को भी शामिल कर सकते हैं। कुल मिलाकर दिन उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला है। उम्मीद करते हैं जानकारियां आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें। धन्यवाद। और ऐसा ही अब आपके साथ होने वाला है, बस कुछ समय इंतजार करो। अगर ऐसा नहीं हुआ तो आप जो कहोगे मैं वो मानने को तैयार है। दोस्तों, समय से बड़ा बलवान इस धरती पर कोई नहीं है। समय जब साथ देता है तो बड़े बड़ों का मार देता है। अमीर घर घर के छत्ते पर बैठा कौआ भी सबको मोर लगता है और गरीब घर के भूखा बच्चा भी सबको चोर लगता है। जीवन में दो चीज हमेशा ध्यान में रखना, जो बीत गया है उसे भुला दो और जो आने वाला है उस पर ध्यान फोकस करो। अगर बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय महाबली, जय संकट मोचन हनुमान जी अवश्य देखें। दोस्तों, अगर आप संकट मोचन वीर हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं और भगवान हनुमान जी को दिल से मानते हैं तो उनका अनादर ना करें। प्रेम से जय महाबली, जय वीर बालाजी अवश्य लिखिएगा। वीर बालाजी का विशेष कृपा आप वह आपके पूरे परिवार पर सदैव बना रहेगा। चलिए दोस्तों, अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इस दौरान आपके जीवन में ढेर सारी खुशियां आने वाली हैं और शेर की तरह दहाड़ करने वाली है आपकी किस्मत। बस मैं आप सभी भक्तों से, सभी देशवासियों से इतना ही निवेदन करूंगा कि आज की इस ज्योतिष कार्यक्रम को, आज की इस ज्योतिष विद्या को एकदम शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच-बीच में हमने उपाय भी बताया है, सावधानियां भी बताई हैं और महत्वपूर्ण बातें भी बताएं। तो कुल मिलाकर आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। जो भी जातक आज की वीडियो को अंत तक देख लेगा उन सभी के लिए भगवान बालाजी महाराज जी से और माता रानी से प्रार्थना करूंगा, निवेदन करूंगा कि उनके जीवन से सभी दुख कष्ट समाप्त हो जाए और आप सभी को एक नया सवेरा मिले, आप सभी के जीवन में एक अलग ही अंदाज से खुशी आए, ताकि आप सभी के जीवन में ऐसे ही प्रगति होता रहे। तो चलिए इसी के साथ वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आखिर कैसा रहने वाला है आज आपका राशिफल और क्या कहते हैं आज आपके ग्रह गोचर। लेकिन उससे पहले एक अनमोल विचार देखिए दोस्तों। हमारे गुरुदेव जी कहते हैं, और यह बात गीता में भी बताया गया है कि जो ज्ञानी होता है उसे समझाया जा सकता है, जो अज्ञानी होता है उसे ही समझाया जा सकता है, लेकिन जो अभिमानी होता है, अहंकारी होता है, उसे कोई नहीं समझ सकता, उसे वक्त ही समझता है। सितारे कहते हैं कि आज आपको उन चीजों का असली महत्व पता चलने वाला है जिन चीजों को आप महत्व नहीं दे रहे थे। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको पैसों का सही समझ आने वाला है। जी हां, आपको एहसास हो जाएगा कि पैसा कितनी बड़ी चीज है। दोस्तों, आजकल के जमाने में अगर आपके पास पैसा नहीं है तो लोग पूछते तक नहीं है। इसीलिए मैं हमेशा से कहती आ रहा हूं कि पैसों का सही इस्तेमाल बहुत जरूरी है।
अगले 24 घंटे तक पैसा आपका पानी की तरह बनेगा, ऐसा आपके जीवन में खूब आएगा, लेकिन एक तरफ से आएगा दूसरे तरफ से निकल जाएगा। और जब आप मुसीबत में पड़ोगे तो उसे समय आपको एहसास होगा कि यदि मैं उस समय थोड़ा सा बचत कर लिया होता, थोड़ा सा सोच समझ कर चला होता, तो आज मुझे यह नौबत नहीं आती और ऐसा समय देखने को नहीं मिलता। कहते हैं ना, जो इंसान सोच समझ कर चलता है, कदम आगे बढ़ाने से पहले दो बार सोचता है, उस इंसान को आगे चलकर पछताना नहीं पड़ता है। आपको अपनी प्रवृत्ति का उपयोग अपने आप को खुशी देने के लिए भी करना चाहिए और आज आप अपने ऊपर अच्छी खासी रकम खर्च कर सकते हैं। जहां तक दूसरों के बारे में आपकी राय का सवाल है, अपने ऊपर थोड़ा सा नियंत्रण रखें, क्योंकि आपके कार्यकलापों को गलत भी समझा जा सकता है। अब आपके लिए खुद को संवारने और खुद का ध्यान रखने का समय है। आप अपनी अच्छी सेहत को हल्के में लेते रहे हैं, लेकिन अब आपको यह समझना होगा कि छोटी समस्याओं को नजरअंदाज कर देने से वे भविष्य में बड़ी समस्याओं में बदल जाएंगी। आप आज तक किसी भी स्वास्थ्य संबंधी तकलीफ में घरेलू नुस्खों से ही काम चलाते रहे हैं और इससे आपको फायदा भी हुआ है, लेकिन अब आपको अपनी समस्याओं के संतोषजनक समाधान के लिए डॉक्टर की मदद लेनी पड़ सकती है। आपसी समझ और सहनशीलता किसी भी रिश्ते के लिए जरूरी है। आपने अपने मन में अपने पार्टनर को एक सिंहासन पर बैठा लिया है और अब आपके लिए उसकी किसी भी गलत को स्वीकार या माफ करना बहुत मुश्किल हो रहा है। हालांकि आपके अधिक सख्ती बरतने से सबके लिए मुश्किलें ही पैदा होंगी। अगर आप सचमुच में इस रिश्ते को लेकर गंभीर हैं तो आपको थोड़ा और सहनशील और समझदार बनना पड़ेगा। आप धोखाधड़ी के शिकार हो सकते हैं। आज का दिन किसी भी बड़े निवेश या खरीद के लिए उपयुक्त नहीं है। आज धन के मामलों में किसी भी अनजान व्यक्ति पर भरोसा न करें, अन्यथा आपको काफी वित्तीय नुकसान उठाना पड़ सकता है। फिर भी सही समय पर पर्याप्त विवेक के साथ आसानी से आप अपने धन की रक्षा कर सकते हैं। आज यात्रा के लिए न कोई योजना बनाए और न ही कोई भुगतान करें। आज कोई अप्रत्याशित और काफी दबाव वाला काम मिलेगा, लेकिन आप चिंता ना करें, आप आसानी से इसे पूरा कर लेंगे और आपको सबकी प्रशंसा भी मिलेगी। ऐसा हो सकता है कि घर पर अचानक बहुत सारे मेहमान आ जाएं या बॉस आपको अंतिम समय पर कोई महत्वपूर्ण काम सौंप दें। स्थिति चाहे जो हो, आप बहुत अच्छे से संभल लेंगे। आज पेट में खराबी होने की काफी आशंका बनी हुई है। आपको पीने का पानी और अन्य तरल पदार्थों के प्रति विशेष सावधानी रखनी होगी, क्योंकि पानी से उत्पन्न बीमारियों की आशंका बनी हुई है। आपको संक्रमण भी हो सकते हैं, इसीलिए आज बाहर के अस्वास्थ्यकर खाने से भी परहेज ही रखें।
आपको मुंहासों की समस्या भी हो सकती है, परंतु वह समय से ध्यान देने के बाद ठीक हो जाएंगे। आप तुच्छ मुद्दों को व्यवस्थित करने के लिए समय नहीं निकाल पाए हैं और बढ़ाते बढ़ाते अब उनका ढेर लग गया है। आज आप अपने आप को उलझा हुआ सा महसूस कर रहे हैं। मामले अब जटिल हो गए हैं और आप ये समझ नहीं पा रहे हैं कि कहां से शुरुआत की जाए। आप आमने सामने बैठकर वार्तालाप करें। दिन के अंत तक आप अपने साथी के साथ बैठकर सहज महसूस करेंगे। आज आपका निशाना तीर पर जाकर लगेगा और आपने जो चाहा था वो आपको मिलेगा। बस आप अपना धैर्य बनाए रखें, क्योंकि आपके बैठने की जगह में परिवर्तन आ सकता है या आपको एक नई जगह पर कार्य करना पड़ सकता है। आपकी धारणा के विपरीत इस नए कार्यालय में आपके आत्मविश्वास और स्वतंत्र रूप से प्रदर्शन करने की क्षमता को बढ़ावा मिलेगा। आपका व्यक्तित्व प्रतिभाशाली और प्रभावी है, जो आज आपके हितैषियों तथा विरोधियों सहित सबके सामने आएगा। अपने शुभचिंतकों की बातों पर ध्यान दें और बाकी सब बातों की उपेक्षा कर दें। आपके बड्ढे आपका साथ देंगे और जीवन के महत्वपूर्ण लक्ष्यों पर ध्यान फोकस करने में आपकी मदद करेंगे। आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी। पिछले कुछ समय से हो रही परेशानियां भी आज कोई तकलीफ नहीं देंगी। अपनी वार्षिक स्वास्थ्य जांचें करा लेने के लिए भी बिल्कुल ठीक समय है। अगर आज कोई छोटी मोटी एलर्जी या अन्य समस्या होती है तो इस पर तुरंत ध्यान दें, क्योंकि बाद में यह तकलीफ काफी बढ़ सकती है। आप अपने रिश्ते में एक नए आयाम की तलाश करने जा रहे हैं। आपके पार्टनर का व्यवहार हाल फिलहाल काफी उलझन भरा रहा है, लेकिन आज शायद आपको इसका जवाब मिल जाएगा। अब यह आपके ऊपर निर्भर होगा कि आप इस सूचना को कैसे लेते हैं। आपके लिए सुझाव यह है कि कोई भी फैसले लेने से पहले गहराई से सोच लें। जो अकेले हैं उन्हें किसी भी नए आदमी के साथ अपना संबंध शुरू करने से पहले सावधान रहना चाहिए। अगर आप अपनी क्षमता से कार्य करने की कोशिश करेंगे तो आपके प्रयासों को उदारता से पुरस्कृत किया जाएगा। तो अपने काम और जिम्मेदारी पर ध्यान केंद्रित करें। आपकी ओर से की गई कोई लापरवाही आपके लिए भारी पड़ सकती है। हालांकि दिन मौद्रिक लाभ के लिए शुभ है। आपका पिछला निवेश आपको अच्छी आमदनी दे सकता है। अपने जीवन में नकारात्मकता लाने वाले लोगों से दूर रहें। आपको यह जानकर अचरज होगा कि जिसे आप अपना हमराज समझते थे वही आपके बारे में उलटी सीधी बातें फैला रहा है। ऐसे लोगों से सावधान रहें, उन्हें अपने दिलो दिमाग में जगह ना दें। कोई नजदीकी दोस्त आपका साथ देगा। यह दोस्त आपका जीवन साथी या माता पिता भी हो सकते हैं। आपको स्वास्थ्यकर आदतें अपनाना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। हो सकता है कि आपका जिद्दी और अड्डियल स्वभाव ही इसका कारण हो और आपको आगे बढ़ने से रोक रहा हो। सबसे अधिक महत्व अपनी सेहत को दें।
हर रोज रात से पहले आराम करने, सुबह उठकर जिम जाने और संतुलित भोजन ही करने की आदत पर अडी डी एच जाए तो आपकी सेहत में बहुत लाभ हो सकता है। आज आपके लिए प्यार और रोमांस जोखिम भरे साबित हो सकते हैं। आप आज ऐसे किसी आदमी से मिलेंगे जो धूर्त नहीं है और केवल गंभीर और सच्चे रिश्ते में यकीन रखता है, लेकिन आपको इस आदमी के साथ रोमांटिक तरीके से नहीं जुड़ना है। पहले इस लड्ढेच के लड्ढेकी से दोस्ती करके उन्हें यह जताने की कोशिश करें कि आप उनका कितना ख्याल रखते हैं। उनको अच्छे से जान लें और उन्हें भी जानने का मौका दें। आपकी वित्तीय स्थिति में लगातार वृद्धि दिख रही है और आगे भी इसमें सुधार की संभावना है, परंतु आप ऐसा महसूस करेंगे कि आपके नियंत्रण से परे स्थितियां आपकी उत्पादकता और काम करने की क्षमता को प्रभावित कर रही हैं, लेकिन आपका डर निराधार है। यहां तक कि आपके वरिष्ठ अधिकारी इस चीज को समझते हैं और आपके हालातों के साथ हमदर्दी भी रखते हैं और आपके काम में समर्थन भी करेंगे। सहयोगी भी आपको सहयोग करेंगे। आपको कोई अप्रत्याशित खुशखबरी मिलेगी। यह आपके करियर या निजी जीवन से जुड़ी हो सकती है, लेकिन इससे आपको वित्तीय लाभ भी होंगे। इससे आपको भविष्य में भी इसी प्रकार के लाभ उठाने का रास्ता दिखाई देगा। आप आज बहुत अच्छे मूड में हैं और आपकी आशावादिता और खुशमिजाजी से सभी प्रभावित होंगे। दोस्तों और परिवार के साथ आनंद लें। आप स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याओं जैसे एसिडिटी, अपच, शुष्क त्वचा तथा गिरते बालों से चिंतित रहेंगे। आपको यह समझना होगा कि खूब सारा पानी पीने और किसी बुरी लत को छोड़ने के अलावा आपको यह भी समझना होगा कि, कि संतुलित खाना नहीं खाना ही इन समस्याओं का मूल कारण है। इसीलिए तुरंत असर करने वाले समाधान ढूंढने की बजाय आपको अपने लिए नया डाइट चार्ट बनाना चाहिए। विशेषज्ञ की सहायता लें, अधिक उपयुक्त रहेगा। आज अपने रिश्ते को जांच कर कुछ मर्यादित सीमाएं बांधने के लिए बिल्कुल उपयुक्त हैं। आज आपको यह महसूस हो जाएगा कि आप अपनी क्षमता से अधिक देते रहे हैं, फिर भी आपका पार्टनर आपसे संतुष्ट नहीं है और उसकी मांगें दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही हैं। इन मांगों पर सीमा लगाने से आपके रिश्ते में मजबूती ही आएगी और इससे आपके रिश्ते को ऐसा नया रूप मिलेगा जिससे आप और आपके पार्टनर दोनों को ही अधिक राहत महसूस होगी। आज आपको अपने कार्य करने के लिए विशेष ध्यान देना होगा, क्योंकि आपके वरिष्ठ अधिकारी बारीकी से आपकी प्रगति को देखेंगे। वे आपके समर्पण भाव और मजबूत नेतृत्व के गुणों से प्रभावित होंगे।
आज आपके थोड़ी अधिक प्रयासों से आपके करियर को नई गति मिल सकती है, क्योंकि आपके वरिष्ठ अधिकारी आपके इन गुणों को ध्यान में रखेंगे। आज का दिन मौज मस्ती के नाम रहेगा। आज सगे संबंधियों से मुलाकात हो सकती है। फोन या मेल के द्वारा भी संपर्क हो सकता है। वर्तमान समय अपने सामाजिक कौशलों को निखारने तथा आने वाली पार्टियों के लिए खुद को तैयार करने का बिल्कुल सही समय है। दिन के आगे बढ़ने के साथ साथ वित्तीय परेशानियां अपने आप दूर होती जाएंगी। आज ऊर्जा और स्टैमिना दोनों ही कम रहेंगे। आपके पिछले दिनों की स्वास्थ्य की अपनी उपेक्षा के चलते ऐसा होना स्वाभाविक ही है। अगर आपको खूब मेहनत करनी है तो आप अपने शरीर का भी बहुत अच्छे से ख्याल रखें और आराम भी करें। आपको अपनी शारीरिक सीमाओं को समझते हुए आराम भी करना चाहिए। आराम न करके भी बहुत सख्त मेहनत करके आप अपनी सेहत को नुकसान पहुंचाएंगे। आपकी वित्तीय स्थिति काफी अच्छी है और आप किसी को भी प्रभावित कर सकते हैं, लेकिन एक असामान्य से घटनाक्रम में आप किसी ऐसे से मिलेंगे जो आपको और आपके स्वभाव से प्यार करेगा। वह आपकी प्राकृतिक प्रतिभा की भी प्रशंसा करेगा। आप इसके बारे में सोचना शुरू करेंगे और आपको पता भी न चलेगा कि आप कब उससे रोमांटिक तरीके से प्यार करने लगे हो। बहुत अच्छी पसंद है, निश्चिंत होकर आगे बढ़ें। कुछ समय से आपके व्यय बढ़ रहे थे, पर आज से आप इन सब में एक खुशनुमा बदलाव देखेंगे। आखिरकार आपका भाग्य आपका साथ देगा और आपके खर्चे काफी हद तक नियंत्रण में आएंगे और माहौल बदलता हुआ सा नजर आएगा, जिससे आपकी आमदनी बढ़ेगी, पर आपको अत्यधिक सावधानी से आगे बढ़ना है। जल्दबाजी में लिए गया हुआ कदम आपको पीछे की ओर धकेल सकता है, जिससे आपके धन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। आप सकारात्मक तरंगों से भरपूर हैं, लेकिन इसे औरों के साथ ना बांटें। लोग आपकी सलाह का सम्मान नहीं करेंगे। रचनात्मक ऊर्जा से भरे होने के बावजूद भी चुपचाप बैठा रहना आपके लिए तनाव का कारण बन सकता है, लेकिन इससे परेशान न हो। आपकी पहचान को कोई नुकसान नहीं होगा, केवल इसमें देरी हो सकती है। ऐसी क्षणिक खुशियों के चक्कर में ना पड़िए जिनकी आपको बाद में काफी बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है। आपने बहुत मेहनत से अपना डाइट कार्यक्रम तैयार किया है और उस पर चल रहे हैं। किसी क्षणिक लालच में पड़ कर उस सारे अच्छे काम को व्यर्थ न करें। आपका कोई दोस्त या सहकर्मी आपको इसके लिए उकसा सकता है, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि अगर आपने ऐसा किया तो आपको अगली सुबह कैसा महसूस होगा। आज आपके सामने ऐसे कई मौके आएंगे। अगर आप असफल हुए तो आपकी मूल्यवान ऊर्जा व्यर्थ हो जाएगी। आपका पार्टनर कुछ अजीब सा व्यवहार करते हुए अजीब सी मांगे रखेगा, जिसके पीछे उसके तर्क भी अजीब होंगे।
यह समय एक्सपेरिमेंट और कुछ रोमांचक कामों के लिए बहुत अच्छा है। हालांकि जहां तक आपके संबंध का सवाल है, आप हमेशा एक गंभीर आदमी रहे हैं। आपको अपनी अति गंभीर प्रवृत्ति को छोड़ कर अपने अंदर के बच्चे को मजे लेने की छूट देनी होगी। इससे आपका तनाव भी काफी हद तक कम हो जाएगा। आप अपने प्रेम से संबंधित रिश्तों में कड़ी डवाहट और जटिलताएं तलाश सकते हैं, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अपने साथी पर विश्वास करने में असमर्थ महसूस कर सकते हैं और अपने रिश्ते को तोड़ने के बारे में भी सोच सकते हैं। हालांकि संभावना है कि अपने साथी के बजाय मुद्दे आप में ही निहित हैं और कोई भी कदम उठाने से पहले विश्लेषणात्मक तौर पर जरूर सोचें। आप कुछ समय से एक बदलाव पर विचार कर रहे हैं। आज आप एक ऐसे अवसर को देखेंगे जो आपको आकर्षित करेगा। सक्रिय रहे और निर्णय ले। आपको एक साक्षात्कार कॉल भी मिल सकती है। आपके आत्मविश्वास और विषय ज्ञान के साथ एक साक्षात्कार को उत्तीर्ण करना आपके लिए कभी समस्या नहीं रही है। तो पहला कदम उठाइए और निर्णय ले। एक सार्वजनिक परिवहन में यात्रा करते समय अपने धन का ध्यान रखें और सावधान रहें। आपकी निजी और कामकाजी जिंदगी में कुछ बदलाव आने वाले हैं जिनसे आप असुरक्षित और चिंतित महसूस करेंगे, लेकिन इसे अपने ऊपर हावी ना होने दें और संतुलन बनाए रखें। कोई आपसे बदला लेने की कोशिश में है, इससे स्थिति और भी खराब हो सकती है। आपने आजकल के खाने पर बहुत ध्यान दें और उसमें स्वास्थ्यकर चीजों को शामिल करें। अपने रक्तचाप को नियंत्रण में रखने के लिए खूब सारा पानी पिएं। कोशिश करके अपने निजी संबंधों के बारे में बाद में सोचें, क्योंकि इससे आपको पाचन संबंधी परेशानियों की शिकायत के साथ-साथ स्वास्थ्य में भी बाधा ही पहुंचेगी। खुद को मानसिक रूप से शांत रखें और बाकी किसी चीज के बारे में न सोचें। पिछले कुछ दिनों से आप अपने कैरियर और नौकरी के मुद्दों में व्यस्त हैं, जिसकी वजह से आपने अपने परिवार और प्रेम प्रसंगों की उपेक्षा की है। इसलिए समय की मांग है कि जीवन के इन पहलुओं को आप प्रमुखता दें। आप इन मुद्दों की तरफ भी ध्यान आकृष्ट करें, अन्यथा भविष्य में समस्या आ सकती है।